हेलो दोस्तों, आप सभी का इस वीडियो में स्वागत है। हमने पिछली वीडियो में आयतन और धारिता, वॉल्यूम एंड केपासिटी का अध्ययन किया था। आज इस वीडियो में हम इस पर आधारित दिल्चस्पधारन देखेंगे। देखो थॉमस, आजकल ये चिप्स इन बेलन आकार डिब्वों में बिखने लगे हैं। ये डिब्बे देखने में तो इतने बड़े नजर आते हैं। लेकिन इने कोलने पर ये ग्यात होता है कि ये ग्राहकों को बेवकूव बना रहे हैं। ऐसा क्यों मानस? क्योंकि जब आप बॉक्स को बाहर से देखते हैं, तो बॉक्स का आधार यहां नजर आता है। हाला कि यदि आप बॉक्स को अंदर देखते हैं, तो आधार इस सूचाई पर नजर आता है। इसका मतलब इस डिब्बे का आयतन, वॉल्यूम और धारिता, कैपैसिटी अलग-अलग हैं। वो कैसे? चलो, मैं तुम्हें ये गणित के द्वारा समझाता हूँ। ये गणित का समय है। चलो, मानस, पहले हम इस बेलानाका डिब्बे का आयतन, वॉल्यूम ग्याद कर ले। डिब्बे की त्रिज्या 4 सेंटीमीटर है और डिब्बे की उचाई 14 सेंटीमीटर है। इसलिए इस तरह से हल करने पर हम देख सकते हैं कि बेलनाकार डिब्बे का आयतन वॉल्यूम 704 घन सेंटीमीटर है। और मानस देखो इस बेलनाकार डिब्बे की धारिता गयात करने के लिए हमें डिब्बे की उचाई केवल उसके भीतर वाले आधार के स्तर तक ही नापनी हैं क्योंकि डिब्बे में हम केवल उसी स्तर तक वस्तुए भर पाएंगे। अब क्या तुम मुझे डिब्बे की धारिता ढूंड कर बता सकते हो? बेलानाकार डिब्बे के आधार की त्रिज्या, उसके भीतर और बाहर, दोनों के आधारों के लिए बिल्कुल समान, चार सेंटीमीटर ही है. लेकिन इसके भीतर की आधार तक क्यों चाई, 10.5 सेंटीमीटर है. अब इस तरह से हल करने पर हम देख सकते हैं कि डिब्बे की धारिता, कपैसिटी, 528 गन सेंटीमीटर है. और तुम तो जानते ही हो, थॉमस की एक गन सेंटीमीटर, एक मिलीलीटर के बराबर है. इस तरह डिब्बे की धारिता, केपैसिटी, 528 मिलीलीटर हुई. देखा मानस, एक ही डिब्बे का आयतन, वॉल्यूम और धारिता, केपैसिटी, अलग-अलग हो सकते हैं. तुम बिल्कुल सही कह रहेते था, मस. ये तो सरासर लूट है. चलो, हम अपनी दुनिया में लॉट चले हैं. इस उदाहरण के साथ हमने देखा कि किस तरह आयतन और धारिता, वॉल्यूम और केपैसिटी पर आधारित हमारी देनिक जीवन की समस्याओं को हल किया जा सकता है.